Welcome to Fantasy Counsel. और पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि पिछले मैच में क्या हुआ। अगर आप लोगों ने कल केकेआर और राजस्थान वाला मैच मेरी टीम से खेला है या मेरी predictions फॉलो करके खेला है, तो मैं आपको 100% मतलब 100% एक चीज की गारंटी दे सकता हूं कि आप लोगों ने उस मैच में कम से कम, अगर आपका बजट 1 लाख रुपए है ना, सिर्फ ये बताता हूं कि अगर आपका बजट 1 लाख रुपए है ना, तो कम से कम 8-9 लाख रुपए आपने पिछले मैच में कमाए हैं। और अगर आपका बजट था 10-15 लाख के करीब, तो आपने 1-1.5 करोड़ रुपए से ऊपर कमाया है कल मेरी प्रिडिक्शन से। कैसे, पहले बात कर लेते हैं। मैंने आपको क्या बताया था, केकेआर सिर्फ एक केस में जीत सकती है। पुरानी वीडियो है, सबूत पे बात करूंगा, जिसको शक हो वो वीडियो जाके देख सकता है हर इंसान कि मैंने केकेआर और आरआर वाले मैच में क्या predictions दी थी। मैंने आपको बताया था संजू सैमसन फ्लॉप हो जाएगा, और साथ ही साथ मैंने आपको ये भी बताया था कि सुनील नारायण और जॉस बटलर ग्रैंड लीग में ताबड़तोड़ सीवीसी बनाओ, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। और ग्रैंड लीग के सीवीसी कौन थे? सुनील नारायण और जॉस बटलर। वहीं मैंने आपको दूसरी predictions भी दी थी कि दो ओपनर में से कोई एक फ्लॉप होगा और खेलेगा आतिशी पारी, सॉल्ट हो गया फ्लॉप। और ये भी बताया था बोल्ट से खतरा रहेगा, हालांकि पहले ओवर में कैच छुट गई थी, लेकिन उसके बाद भी सॉल्ट का फ्लॉप होना तय था। तो सारी predictions एक तरफा, या फिर मैंने आपको क्या बताया हो कि अगर जॉस बटलर ना खेले तो केकेआर जिताओ, और अगर जॉस बटलर खेलता है तो जिताओ राजस्थान रॉयल्स। और अगर आपने कल मेरी टीम से ट्रेडिंग भी करी है ना, तो आपने अंधा पैसा कमाया, पर कोई नहीं अगर आपने कल नहीं कमाया। आज के मैच में मिलती है आपको एक बहुत ज्यादा बड़ी अपॉर्चुनिटी। दिल्ली कैपिटल्स और गुजरात टाइटंस का जो मैच होगा खेला जाएगा नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में। अहमदाबाद, अहमदाबाद वालों के लिए, मतलब गुजरात वालों के लिए एक ऐसा फोर्ट्रेस है जिसपे ये बहुत ज्यादा जीतते हैं। इक्का दुक्का मैच अगर मैं हटा दूं तो आज के मैच में सारी चीजें आपसे डिस्कस करने वाला हूं। साथ ही साथ दिल्ली में वापसी हुई है जेक फ्रेजर मैकगर्क की, और क्या मिचेल मार्श आज का मैच खेलने वाले हैं, और अगर खेलते हैं तो किसको करेंगे वो रिप्लेस, ये सारी चीजें मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूं। और इस वीडियो में आप लोगों के लिए सिर्फ एक चीज की 100% गारंटी है कि आपका प्रॉफिट होगा। क्लियर हो गई ये बात? तो चलो शुरू करते हैं अपनी वीडियो लेके प्रभु का नाम। पर उससे पहले सभी लोग, जितने भी लोग ये वीडियो देख रहे हैं, आपको करना है एक आसान सा काम, आपको ज्वाइन करना है हमारा टेलीग्राम चैनल। अब आप सोचोगे यार कई कई बार विनिंग टीम भी होती है, ट्रेडिंग भी होती है, 6 ओवर्स, 10 ओवर, 20 ओवर, और साथ ही साथ आ, मेरी स्मॉल लीग टीम में कोई चेंज, एसएल टीम जिसे हम बोलते हैं, तो वो सब कुछ आपको कहां पे पता लगेगा? हमारे टेलीग्राम चैनल पे। ज्वाइन कैसे कर सकते हैं? सबसे पहले small league team, personal guidance, daily free giveaway, सब कुछ एकदम फ्री में होता है, उसकी टेंशन बिल्कुल मत लेना। Fantasy Counsel का टेलीग्राम चैनल कैसे ज्वाइन करें ये मैं आपको बताना चाहूंगा। आप जो वीडियो देख रहे हैं उसके डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में मैंने कमेंट पिन किया हुआ है, वहां पे जाइए, लिंक मिलेगा, उस लिंक पे टैप करिए और सीधा ज्वाइन हो जाइए हमारे टेलीग्राम चैनल पे। क्लियर हो गई ये बात? तो चलो सब ज्वाइन कर लेना। आप चाहो तो मुझे इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हो, ए के चौधरी जीरो एट मेरा यूजर नेम है।
अब हम चलते हैं आगे की तरफ, हम चलते हैं आगे की तरफ हमारे मेगा गिव अवे की तरफ, जो क्या रहने वाला है, एक लाख का मेगा गिव अवे, जिसमें सही जवाब देने पे विनर्स को मिलते हैं तैंतीस हजार तीन सौ तैंतीस रुपए और होते हैं तीन लकी विनर्स। इस चीज का सारे लोग ध्यान रखना, तीन लकी विनर्स होंगे और जिसका जवाब सही होगा वो लेके चला जाएगा ये धनराशि। अब उसके अलावा फर्स्ट लाइक फर्स्ट कमेंट वाले आप तो ऑलरेडी जीत चुके होंगे और हजार रुपए रहते हैं बेस्ट कमेंट्स के लिए, और पचासवें मैच पे मिलेगी आपको महिंद्रा एक्सयूवी। अब हम पॉइंट्स टेबल को देख लेते हैं। दोनों टीमें थोड़ा नीचे हैं, बिलो फाइव में है दोनों टीमें। एक तरफ आती है गुजरात जायंट्स जिन्हों टाइटंस, जिन्होंने छह मैच में तीन हारे तीन जीते और छह पॉइंट्स के साथ बनी हुई है छठी पोजीशन पे। इनका ट्रिपल सिक्स चल रहा है, six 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 triple six. और तुम्हें पता है ना ट्रिपल सिक्स किसका लकी नंबर है, वो है मेरा। फिर हम आते हैं दिल्ली कैपिटल्स, जो नौवे पायदान पर है, छह मैच में दो जीत के चार हार के और चार पॉइंट दर्ज करके माइनस नौ सात पांच दशमलव ये इनका चल रहा है। लेकिन अगर आज का ये मैच जीत जाते हैं तो ये सीधे गुजरात की जगह पे आ जाएंगे, और अगर बहुत बड़े मार्जिन से जीत जाते हैं तो फिर ये लखनऊ सुपर जायंट्स को रिप्लेस करके टॉप फाइव में कूद जाएंगे। तो दिल्ली के लिए, गुजरात के लिए, दोनों के लिए एक बहुत बड़ा मैच रहने वाला है। और अब जैसे जैसे बड़े मैचेस आते जाएंगे समझ लो हमारी कमाई बहुत ज्यादा होती जाएगी। तो सब इस वीडियो को बहुत ध्यान से सुने, अगर आपने बिना स्किप करे देख ली, मैं आपको गारंटी दे सकता हूं कि आज आप काफी ज्यादा कमाने वाले हैं। नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद का एक ऐसा मैदान जो बहुत ही सुंदर मैदान है, बहुत ही ज्यादा, जहां की पिच हमेशा बल्लेबाजों के लिए अच्छी रहती है। ग्राउंड डायमेंशंस यहां के थोड़े से बड़े हैं, अगर मैं कंपेयर करूं इसे एडन गार्डन से, अगर मैं कंपेयर करूं इसे चिन्नास्वामी मैदान से, तो वो चीजें थोड़ी देखने लायक रहती है यहाँ पे। अच्छा, जो ट्रेंड है वो ये कहता है सैंतीस मैचेस में सत्रह यहाँ पे डिफेंड हुए हैं, उन्नीस यहाँ पे हुए हैं चेज। तो बेबी को चेज पसंद है, मतलब यहाँ टॉस जीतो चेज करने जाओ, आधा मैच आप अपने नाम इसी तरीके से कर लेते हो। अब दोनों ही टीम में जब हम देखते हैं गुजरात दिल्ली, तो गुजरात का होम ग्राउंड है तो जाहिर सी बात है गुजरात ने यहाँ ज्यादा मैचेस खेले हैं। तो पिछले कुछ मैचेस उठाते हैं, यहाँ पे तीन मैचेस अभी तक खेले जा चुके हैं। एक बार गुजरात ने बनाए एक सौ निन्यानवे रन और ये चेज किया पंजाब ने, लेकिन किसकी वजह से, शशांक सिंह की वजह से। अब आप सोचो दो सौ रन चेज होता है तो कितनी अच्छी पिच है ये। सात विकेट पेसर्स लेके जाते हैं, चार विकेट स्पिनर, और चार सौ के स्कोर पे सिर्फ और सिर्फ ग्यारह विकेट गिरे हैं। ये भी देखने के लिए दर्शाती है चीज कि कितनी प्यारी बैटिंग विकेट है यहाँ पे। सनराइजर्स हैदराबाद गुजरात टाइटंस एक सौ बासठ रन पे हैदराबाद और एक सौ अड़सठ रन बनाती है गुजरात। ये फिर से चेज हो जाता है। छह विकेट पेसर्स, चार विकेट स्पिनर्स। वहीं जब हम यहाँ वाले मैच में जाते हैं तो गुजरात ने बस एकमात्र मैच डिफेंड किया था मुंबई के खिलाफ, इसमें तेरह विकेट पेसर्स लेके गए थे, स्पिनर को दो। तो स्पिनर को यहाँ पे क्लियरली कुछ खास मदद मिलती नहीं है, लेकिन दिल्ली और गुजरात दोनों के पास कुछ ऐसे स्पिनर्स हैं जो काफी अच्छा काम करके जाते हैं। गुजरात ने पिछले मैच में अनबिलीवेबल जीत दर्ज करी थी, जो मैंने आपको बताया भी था कि अगर आप, वो मेरा अभी तक का सबसे बड़ा जैकपॉट मैच था पूरे आईपीएल का, उसमें मैंने ट्रेड किया था आठ लाख के एक करोड़ का, और उसमें एक करोड़ से ऊपर तो मेरी सीधा गुजरात की विनिंग पे ही आ गया था। हालांकि कल एक करोड़ बारह लाख की विनिंग आई थी, लेकिन आज बहुत मजा आएगा। क्यों? क्योंकि आज वो चीज हो सकती है जो आपने सोची नहीं होगी। पहले लाइनअप्स की बात कर लें। शुभमन गिल और साई सुदर्शन ये ओपनर है। पिछले मैच में इन्होंने मैथ्यू वेड को ऐड किया केन विलियमसन जैसे बैट्समैन को निकाल के, जो मेरे समझ नहीं आई। अभिनव मनोहर को ये लेके आए हैं, साथ ही साथ थ्री डी प्लेयर की जगह आज तक क्यों बनी है, मैं तो कहता हूं सबसे लकी प्लेयर है ये विजय शंकर। फिर राहुल तेवतिया, मोहित शर्मा, करामाती खान, राशिद खान हमारे पिछले मैच के कप्तान, नूर अहमद, उमेश यादव, स्पेंसर जॉनसन। ये रहती है कंप्लीट टीम गुजरात टाइटंस की। कैसा ये खेल रही है जब आप देखेंगे तो आप कहेंगे कि इस वाले मैच में भाई आपने करोड़पति बना दिया था, करोड़पति बनाया था भाई इस मैच में, करोड़पति लोगों को देख के आना। बस इस मैच में मैंने क्या क्या करके दिया था, यकीन नहीं आएगा, ऐसा लगेगा भाई हम नहीं यकीन कर सकते ये बोलोगे। मुंबई से जीते, सीएसके से हारे, हैदराबाद से जीते, पंजाब से हारे, लखनऊ से हारे, आरआर से हारे। अब आप आरआर से जीते, अब आप एक चीज नोटिस करेंगे, बड़ी टीमों से जीत रहे हैं, हैदराबाद से जीते, एमआई से जीते, पंजाब से हार गए, लखनऊ से हार गए, फिर राजस्थान टेबल टॉपर से जीत के आए। और राजस्थान ने पिछले मैच में कल क्या करा है वो हम सबने देखा। मैं जॉस बटलर के भरोसे इतना बैठा हुआ था कि अंधी कमाई करी है यार पिछले वाले मैच में। तो साई सुदर्शन 45, 37, 45, 33, 31, 35। आप देख रहे हो एक लौता इतना कंसिस्टेंट बंदा मुझे नजर आ रहा है जो ड्रीम टीम में हर बार है। शुभमन गिल को देखिए आप, 31 रन, 8 रन, 36 रन, नवासी रन, 19 रन, 72 रन। बैटिंग ये भी बहुत अच्छी कर रहे हैं। पिछले मैच में वेड को वन डाउन भेजा गया, चार रन पे भैया जी आउट हो गए। अभिनव मनोहर को जब हम देखेंगे तो एक रन इन्होंने बनाया है। विजय शंकर छह रन, बारह रन, चौदह रन, आठ रन, सत्रह रन, सोलह रन। कैसे कोई बंदा इस बंदे को लगातार टीम में खिला सकता है, मुझे समझ नहीं आ रहा है। राहुल तेवतिया बाईस रन, छह रन, तेईस रन, तीस, बाईस और ये बाईस तेज मारे थे इन्होंने। शाहरुख खान ने भी पिछले मैच में चौदह रन ताबड़तोड़ बजाए। लेकिन फिर आते हैं हम करामाती खान पे, चार रन विकेटलेस, एक रन दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट, चौबीस रन एक विकेट। ये चौबीस रन ही मैच विनिंग साबित हुए थे। और नूर अहमद जिनकी बॉलिंग ठीक ठाक रही है, चार ओवर बत्तीस रन, एक विकेट, फिर दो विकेट, फिर जीरो विकेट, फिर जीरो विकेट। स्पेंसर जॉनसन दो एक जीरो जीरो।
उमेश यादव दो जीरो एक एक दो एक और एक विकेट पिछले मैच में मोहित शर्मा, उससे पहले जीरो एक तीन एक दो। ये चल रहा है मोहित शर्मा का टूर्नामेंट। अगर मैं कहूं ये कहां कहां के बॉलिंग कराते हैं, मोहित, उमेश, स्पेंसर, ये आपको दिखते हैं पावर प्ले एंड डेथ में। नूर एंड राशिद खान ये मिडल ओवर में अपना आठ ओवर का कोटा खत्म करके जाते हैं। अच्छा, अगर मैं आपको एक चीज समझाऊं, अगर ये करना चाहे तो क्यों नहीं कर रहे, आपको जान के हैरानी होगी। हालांकि कुछ प्लेयर इंजर्ड भी हैं, लेकिन इनकी टीम पता है सबसे सॉलिड कब होगी, जब रिद्धिमान साहा सही हो जाएंगे और वो पहुंच जाएंगे ओपनिंग पे, वन डाउन हो जाएंगे साई सुदर्शन। नूर अहमद को निकाल के लिया जाएगा केन विलियमसन को, और स्पेंसर जॉनसन निकाल के आप डेविड मिलर के लिए चले जाइए। दो बॉलर हटाओ, दो बॉलर यहाँ से देखो, आप चाहे तो बॉलिंग करवा सकते हैं थोड़ी सी, साई किशोर भी आके बॉलिंग करके जा सकते हैं। आपके पास उमेश है, मोहित शर्मा है, राशिद खान जैसे प्लेयर हैं, आप इनसे मेन बॉलर रखिए। राहुल तेवतिया बीच में बॉलिंग डाल सकते हैं, विजय शंकर बॉलिंग डाल सकते हैं। आप अपनी बैटिंग इतनी मजबूत कर दो कि कोई भी स्कोर चेस कर जाओ और कोई भी इतना बड़ा स्कोर बना दो कि आपके बॉलर डिफेंड कर सके, क्योंकि दर्शन नालकंडे भी बॉलिंग करा सकते हैं, ये हमने पिछले मैच में देखा था। तो परेशानियां हैं, सही कर लें तो ज्यादा अच्छा रहेगा। कैसा खेलते हैं दिल्ली के खिलाफ और इस मैदान पे, अहमदाबाद के प्रिंस कौन है, शुभमन गिल, बारह मैच इकतीस के एवरेज, तीन सौ बहत्तर रन दिल्ली के खिलाफ। इस मैदान पे एवरेज हो जाती है अस्सी की, एक अलग लेवल के गिल होते हैं अहमदाबाद के मैदान पे। तो ये चीज देख के मैं बोल सकता हूं कि फिर से एक बड़ा स्कोर इनके बल्ले से आ सकता है। वहीं जब हम देखते हैं साई सुदर्शन को, तो दिल्ली के खिलाफ जब ये लास्ट टाइम आए थे तो बासठ रन की पारी थी और इस मैदान पे इनकी पैंतालीस रन की एवरेज है। वेड ने भी दिल्ली के खिलाफ दो मैच खेले हैं और एक ही रन बनाया है और एक मैच में आठ रन इस मैदान पे है। दोनों ओपनर से मुझे फिर से उम्मीदें रहेंगी अच्छा करने की। साई सुदर्शन बहुत अच्छे यार, बहुत कंसिस्ट, मैंने बहुत कम बंदे देखे हैं जो इतना कंसिस्टेंटली लगातार परफॉर्म करते हैं इतनी एज में। अभिनव मनोहर के दो मैच में सत्ताईस रन है, पांच मैच में सत्ताईस के एवरेज से एक सौ नौ रन इन्होंने इस मैदान पे भी बना रखे हैं। पिछले पांच मैच इनके बहुत खराब गए हैं, एक चालीस रन की पारी अगर हटा दूं। थ्री डी प्लेयर, ये दिल्ली से खेल चुका है बंदा, अगर मजे की बात बताऊं। आठ मैच में अट्ठानवे रन और एक विकेट इनके नाम है। दस मैच में एक सौ तरतालीस रन है इस मैदान पे और जीरो विकेट है। बस खेल रहे हैं, खेल रहे हैं, खेल रहे हैं। इतनी बेइज्जती मैं करता हूं विजय शंकर की, मुझे लगता है आज ये शायद मेरी बात का बुरा भी मान सकते हैं और अच्छा परफॉर्म करके सकते हैं। कैसा लगा मेरा मजाक? सात मैच में एक सौ चौदह रन, दो विकेट राहुल तेवतिया के दिल्ली के खिलाफ, और ये भी दिल्ली की तरफ से खेल सकते हैं, खेल चुके हैं। इस मैदान पे इन्होंने सोलह मैच खेले हैं, एक सौ चौदह रन और एक विकेट अपने नाम इन्होंने कर रखा है। तो अगर इसमें टॉप सिक्स में से मैं बोलूं कोई चल सकता है ना, तो मुझे इन दो ओपनर्स के अलावा किसी से उम्मीद नहीं होती है, ऑनेस्ट ओपिनियन। लेकिन फिर आते हैं इनके बॉलिंग अटैक जो अच्छा है, जिसमें आते हैं करामाती खान, जिनके पंद्रह मैच में बीस विकेट हैं दिल्ली वालों के खिलाफ और तेरह मैच में सोलह विकेट इस मैदान पे है।
बारह मैच में चौदह विकेट मोहित शर्मा, बारह मैच में छब्बीस विकेट इस मैदान पे। ये भी अहमदाबाद के किंग है अगर बॉलिंग की मैं बात करूं। नूर ने जो एकमात्र मैच दिल्ली के खिलाफ खेला उसमें विकेटलेस, और इस मैदान पे इनके दस विकेट हैं। उमेश यादव जो तेरह मैच में चौदह विकेट ले जा चुके हैं और इस मैदान पे पांच मैच में चार विकेट है। फिर आते हैं स्पेंसर जॉनसन जो इस मैदान पे ले जा चुके हैं दो विकेट, लेकिन अभी तक दिल्ली के खिलाफ खेले नहीं है, पहली बार खेलेंगे। बहुत महंगे ये खरीदे गए थे, अब देखते हैं। मिचेल स्टार्क ने तो साबित कर दिया पिछले मैच में, कितने ही पैसे दे लो मार खाऊंगा। दिल्ली का खेमा, आय हाय हाय, अब दिल्ली चमकेगी। आप दिल्ली का पिछला मैच उठा के देखो कितनी बड़ी टीम से था, बहुत बड़ी टीम से था। और मैंने आपको सिर्फ एक ही चीज बताई थी कि दिल्ली आज रोर मचा देगी, इतनी बेहतरीन टीम से दिल्ली ने वो मैच खेला था। कसम से बता रहा हूं, खड़ी हो गई है दिल्ली। ये मत सोचना कि हार जाएगी गुजरात से, बिल्कुल मत सोचना, गलत फहमी में होंगे आप। David Warner, Prithvi Shaw openers हैं। फिर आते हैं Jake Fraser McGurk, the Australian talent, जो खेलते थे मेलबर्न रेनेगेड्स की तरफ से, और क्या छक्के मारे पिछले मैच में। ऋषभ पंत, ट्रिस्टन स्टब्स, अक्षर पटेल, शे होप और इंपैक्ट प्लेयर में अभिषेक पोरेल। अब मैं आपको बोलता हूं, देखो जब मैं दिल्ली की बेइज्जती करता हूं तो दिल से बेइज्जती करता हूं, लेकिन जब मैं बताता हूं कि इन्होंने आप सही चीजें करी हैं तो मैं दिल से बताता हूं। आपको मैं एक सच्ची बात बताता हूं इस टीम की। इस टीम की जो सबसे खास बात है, अब जो इसका बैटिंग लाइनअप है ना, वो पूरे आईपीएल का बेस्ट बैटिंग लाइनअप है। या तो केकेआर के पास है वो या इनके पास है। क्यों? इन पे बड़े प्लेयर हैं, एक दो तीन चार पांच, अक्षर पटेल बहुत अच्छी बैटिंग करते हैं, छह, और फ्रेजर मैकगर्क सातवें जो डिफरेंशियल पिक हो सकते हैं। अच्छा एक और चीज, ये मिचेल मार्श को कौन से केस में अपनी टीम में लेके आएंगे? अगर वो सही हो जाते हैं इंजरी से तो होप को बाहर कर दिया जाएगा, क्योंकि और फिर आप देखो इस टीम में कितने बड़े हिटर होंगे यार, जो अपने दम पे मैच जिता सकते हैं। तो दिल्ली की अब दिल्ली तैयार है, बॉलिंग भी ठीक ठाक कर रही है, बुरी नहीं कर रही है, क्योंकि खलील अहमद अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं ईशांत शर्मा के साथ, कुलदीप यादव अच्छा मिडल फेस में अच्छी बॉलिंग करके जाते हैं, और मुकेश कुमार तो देखो मार खाने के लिए बने, लेकिन फिर भी पिछली बार ठीक ठाक बॉलिंग कर गए थे। अब एक दो बॉलर तो हर टीम में ऐसे होते हैं जो बने ही मार खाने के लिए होते हैं, और पांचवें बॉलर हो जाते हैं इनके अक्षर पटेल, और छठा बॉलर ये इंपैक्ट में कोई ना कोई ले आते हैं। तो टीम बहुत अच्छा कर रही है, मतलब पिछले मैच में तो मेरा दिल खुश कर दिया था, और अब मैं उम्मीद करता हूं दिल्ली क्वालिफाई भी कर सकती है। पंजाब से हारे, राजस्थान से हारे, चेन्नई को हराया, केकेआर से हारे, मुंबई से हारे, फिर लखनऊ को हराया पूरे छह विकेटों से। अब आप देखिए पृथ्वी शॉ जब से आए हैं टूर्नामेंट में अच्छा कर रहे हैं, तैंतालीस, दस, छियासठ, बत्तीस। डेविड वार्नर का बल्ला चल रहा है उनतीस, उनचास, बावन, अठारह, दस, पिछले मैच में फ्लॉप हो गए पांच रन। फ्रेजर मैकगर्क पचपन रन, लेकिन ये मिस एंड हिट प्लेयर है। कब इस बंदे को अगर बीस बॉलें भी मिल जाती है ना तो मैच को लगभग वन साइडेड ही करके चला जाता है। ऋषभ पंत फॉर्म में आ चुके हैं, आए अपना फाइटर बंदा, अठारह रन, अट्ठाईस रन, इक्यावन, पचपन, एक, इकतालीस। ट्रिस्टन स्टब्स पांच, चवालीस, जीरो, चौवन, इकहत्तर, पंद्रह। और शे होप, इन्होंने पहले मैच में तैंतीस बनाए थे और फिर इनके बैक स्पैज्म हो गया था, वापस आके इन्होंने ग्यारह बनाए। अक्षर पटेल जो अच्छा करते हैं, अक्सर हमेशा अच्छा करते हैं, इक्कीस run zero wicket, पंद्रह रन एक विकेट, सात रन एक wicket, zero run zero wicket, आठ रन दो विकेट, और पिछले मैच में विकेटलेस, क्योंकि सामने वाली टीम में लेफ्ट हैंडर ही बहुत थे।
वहीं अगर आप देखेंगे अभिषेक पोरेल बत्तीस रन, नौ रन नौ रन, ज़ीरो रन, इकतालीस रन। कुलदीप यादव दो विकेट इधर, एक विकेट इधर और तीन विकेट पिछले वाले मैच में ले जा चुके हैं। मुकेश कुमार एक विकेट इधर, तीन विकेट इधर और एक विकेट पिछले मैच में, लेकिन रन खाए हैं यहाँ पे चार में इकतालीस और यहाँ पे चार में लगभग पचास। ईशांत शर्मा ज़ीरो दो ज़ीरो एक। खलील अहमद अच्छा कर रहे हैं, दो एक दो एक एक दो, कोई भी एक ऐसा मैच नहीं है जिसमें खलील विकेटलेस गए हों। ईशांत शर्मा ने हालांकि पहले मैच में जब विकेट लिया था उसके बाद इनकी इंजरी हो गई थी, उसके बाद इनकी बॉलिंग में धार तो नहीं है वो वाली, बट हाँ इतने ज्यादा रन भी नहीं खा रहे, इकोनॉमिकल साबित हो रहे हैं जो दिल्ली को चाहिए। मिचेल मार्श की अगर वापसी हो जाती है तो एक एक्स्ट्रा बॉलर दिल्ली के पास हो जाएगा मिचेल मार्श, और ये शे होप को फिर बाहर कर सकते हैं, इनके पास फिर अच्छे बॉलिंग ऑप्शन हो जाएंगे। और इंपैक्ट प्लेयर में अभिषेक पोरेल को लेके आते हैं जिनकी पिछले मैच में बैटिंग नहीं आई थी। कैसा खेलते हैं गुजरात के खिलाफ इस मैदान पे, थोड़ा नजर मारेंगे तो ज्यादा समझ आएगी। डेविड वार्नर का बल्ला गुजरात के खिलाफ कभी नहीं चला है क्योंकि शमी इनको बहुत ज्यादा परेशान करते थे। दो मैच में उनतालीस रन और मैदान पे दो मैच में आठ रन। फिर हम आते हैं दो मैच में पृथ्वी शॉ के सत्रह रन गुजरात के खिलाफ इस मैदान पे, लेकिन सैंतालीस की एवरेज है और लास्ट पांच मैचेस में अच्छा करके आ रहे हैं। तो ओपनर में से कोई एक फेल जनरली होता ही होता है दिल्ली का। फ्रेजर मैकगार्क का तो पिछला ही मैच पचपन रन वाला था। ऋषभ पंत ने भी एक मैच जो खेला था गुजरात के खिलाफ उसमें तैंतालीस रन मारे थे और राशिद खान को बहुत अच्छे से ये खेलते हैं। आठ मैच में एक सौ नब्बे रन और इकतीस की एवरेज इनकी इस मैदान पे भी है। स्टब्स पहली बार खेलेंगे। फिर हम आते हैं अक्षर पटेल, बापू, बापू का ये होम ग्राउंड है, आपको पता ही ये बात। तीन मैच में इकहत्तर रन, आठ मैच में नवासी रन, आठ विकेट, और जितना इस मैदान को बापू जानते हैं शायद ही कोई दूसरा बंदा जानता होगा। शे होप आईपीएल के दो ही मैच खेले हैं, ग्यारह नाबाद तैंतीस रन, ऐसा चल रहा है इनका टूर्नामेंट। ईशांत शर्मा जो एकमात्र मैच खेले थे उसमें दो विकेट लेके गए थे, इस मैदान पे भी इनके छह विकेट है। कुलदीप यादव ने तीन मैच में दो विकेट लिए हैं, इस मैदान में दो मैच में एक विकेट। क्यों? क्योंकि ये स्पिन को ज्यादा मदद नहीं करता है मैदान। मुकेश कुमार जो एकमात्र मैच खेले थे उसमें जीरो विकेट, और खलील के गुजरात के खिलाफ है तीन मैच में पांच विकेट, इस मैदान पे है तीन मैच में दो विकेट। तो ये टीम अच्छा कर रही है, आ चुकी है फॉर्म में, लेकिन अगर पिछले मैच की मैं बात करूं तो डीसी के साथ बहुत बुरा हुआ था, लेकिन उससे भी ज्यादा बुरा किसके साथ हुआ था? <laughs> गुजरात टाइटंस के साथ। आप देखिए गुजरात के 125 रन, दिल्ली के 130 रन। यहां से शुरू करूं, सॉल्ट आते हैं जीरो रन पे आउट हो जाते हैं, शमी के शिकार होते हैं, फिर वार्नर भी आउट हो जाते हैं। दस रन बनाते हैं प्रियम गर्ग, आठ रन राइली रूजो, इक्यावन रन की पारी खेली थी अमन हकीम खान ने, सत्ताईस रन अक्षर पटेल, एक रन मनीष पांडे। अब यहाँ पे क्या होता है, रिद्धिमान शाह जीरो पे आउट होते हैं, छह रन पे गिल आउट होते हैं। हार्दिक पांड्या के 59 रन not out, Vijay Shankar के छह रन, जीरो रन डेविड मिलर 26 और 20 रन बनाए थे अभिनव मनोहर राहुल तेवतिया ने। शॉर्ट रह गए थे थोड़े से, नहीं इसने तो राहुल तेवतिया ने लगभग मैच ही खत्म कर दिया था। अच्छा, गुजरात की तरफ से शमी चार विकेट, एक राशिद खान और दो मोहित शर्मा। नूर अहमद यहाँ पे विकेटलेस गए थे, और खलील के दो विकेट, दो ईशांत के, एक नॉर्किया, एक कुलदीप यादव, और सारे इकोनॉमिकल साबित हुए सिर्फ एनरिक नॉर्किया को छोड़ के। तो अच्छा मैच हुआ था, बढ़िया हुआ था।
और फर्स्ट लाइक फर्स्ट कमेंट वालों कांग्रेट्स, दस लकी विनर्स ले जा चुके हैं तीन सौ रुपए का पेटीएम कैश। दस लकी विनर्स को मिलेगा हजार रुपए का पेटीएम कैश जो बेस्ट कमेंट्स में आते हैं, और तैंतीस हजार तीन सौ तैंतीस का पेटीएम कैश मिलता है जिनका जवाब होता है बिल्कुल सही फ्री गिव अवे का। तो क्या रहने वाला है मेरा सवाल, ये मैं आज आपको बता देता हूं क्लियरली आपकी स्क्रीन पे। आज आपको सिर्फ ये बताना है कौन सा बॉलर सबसे ज्यादा बोल्ड प्लस एलबीडब्ल्यू मारेगा और उसका स्पेल क्या रहेगा। जैसे मान लो मेरे को लगता है कि आज अगर सबसे अच्छे ज्यादा बोल्ड और एलबीडब्ल्यू कोई मार सकता है, कौन है वो प्लेयर? राशिद खान कर सकते हैं क्योंकि वही सबसे ज्यादा परेशान करने वाला बॉलर है। हाँ, तो मैं लिखता हूं राशिद खान, क्योंकि गुगली है ना। और क्या स्पेल रहेगा राशिद का? चार ओवर इकतीस रन और दो विकेट। आप चाहें तो जो भी स्पेल लिख सकते हैं, एक ही लिखना होगा जवाब। और तीन लकी विनर्स को मिलेगा तैंतीस हजार तीन सौ तैंतीस रुपए। अपना जवाब आप लिखना शुरू कर सकते हैं। तो हम चलते हैं आगे की तरफ, एक बार मैचअप्स में नजर मार लेते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या सोच रहे हैं जनाब, इतनी तगड़ी कमाई चल रही है आज के मैच की, आपको और ज्यादा predictions दूंगा, बढ़िया कमा के दूंगा, टेंशन मत लो। पहले इस्तेमाल करें फिर विश्वास करें, उस तरीके से इस्तेमाल ना करें, मेरा इस्तेमाल करें भैया हमारी predictions के साथ, ठीक है। क्योंकि एक चीज का ध्यान रखना, मैच कम रह गए हैं, तरतालीस मैच, जीतना है दम से जीतना है। सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए, फिर देखिए कमाई का सिलसिला रुकेगा नहीं। फैन अटेंडेंस, मैं तो दिल्ली वाला हूं, मैं क्लियरली बना रहा हूं रेड हार्ट, मैं मैं करूंगा आज कमेंट। दिल्ली वालों लाल दिल है हमारा। और अगर आप कर रहे हैं गुजरात को सपोर्ट तो आप बनाए यहां पे ग्रीन हार्ट, क्योंकि इनकी जर्सी जो है ना वो हल्की हल्की ग्रीन है, यही रंग का हार्ट मिलेगा। तो लाल और हरा आज हो जाए राड़, देखते हैं किसके फैंस ज्यादा हैं। फैन अटेंडेंस हर मैच में होती है, ये देखने के लिए कि आप किसको सपोर्ट करते हैं। मुंबई और सीएसके में तो भाई बड़ा मजा आया था, yellow red yellow sorry yellow blue yellow blue कर दिया था सबने। गुजरात के बल्लेबाज, ये मैचअप जरूर सुनना, गुजरात के बल्लेबाज कैसा खेलते हैं दिल्ली के गेंदबाजों के खिलाफ, उस पर नजर मार लेते हैं। शुभमन गिल से स्टार्ट करते हैं। शुभमन गिल ने नॉर्किया की किस गेंदे खेली, चौंतीस रन बनाए पर तीन बार आउट हुए नॉर्किया के खिलाफ, पर नॉर्किया खेलेंगे या नहीं वो देखना होगा। खलील अहमद ने पच्चीस गेंदें डाली हैं, अड़तीस गेंद में दो बार आउट कर रखा है शुभमन गिल गिल को। विलियमसन ने कुलदीप यादव की बत्तीस गेंद में उनतालीस रन तो बनाए हैं पर दो बार आउट भी हुए हैं। इन्होंने अक्षर पटेल और नॉर्किया को अच्छा खासा सबक तो सिखाया, लेकिन एक एक बार दोनों को अपना विकेट भी योगदान दिया। फिर हम आते हैं रिद्धिमान शाह, लेकिन ये इंजर्ड है, जाने देते हैं, पर अगर खेलते हैं तो वापस आके वीडियो में स्टैट्स देख जाना। डेविड मिलर ये भी इंजर्ड है पर खेलते हैं तो फिर से स्टैट्स देख जाना। वेड, मिचेल मार्श और झाई रिचर्डसन ने ही वेड को सबसे ज्यादा आउट किया, खास तौर पे झाई रिचर्डसन ने। अब आप सोचोगे झाई रिचर्डसन ने कैसे तीन बार आउट कर दिया, क्योंकि झाई और वेड दोनों खेलते हैं बिग बैश लीग। अब हम आ जाते हैं गुजरात वालों पे।
गुजरात के बॉलर्स, दिल्ली के बल्लेबाज। वार्नर वर्सेस उमेश यादव, बड़ा तगड़ा मैचअप है। सड़सठ गेंद में निन्यानवे रन और पांच बार आउट किया है डेविड वार्नर ने। मोहित शर्मा ने सैंतालीस गेंद में नब्बे रन तो खाए हैं, पर सिर्फ एक ही बार वार्नर को अपना शिकार बनाया है, तो क्लियरली वार्नर मारता है भाई। ऋषभ पंत, राशिद खान की छिहत्तर गेंद सतासी रन। मैंने आपको क्या बोला था, राशिद खान को अगर सबसे अच्छे से कोई खेलता है तो वो पंत साहब है। और उमेश यादव की सोलह गेंद में उनतालीस रन मारने के बाद एक विकेट दिया। अक्षर पटेल, राशिद खान की तीस गेंद बत्तीस रन, दो बार आउट हुए और दो बार ही ये उमेश का शिकार हुए। अब आप देखिए पृथ्वी शॉ को भी उमेश ने दो बार घर का रास्ता दिखाया है और एक बार राशिद खान ने। तो उमेश यादव ग्रैंड लीग के लिए मुझे बढ़िया पिक लग रहा है। ये मैचअप्स के भरोसे है, यकीन करो इन चीजों का। की प्लेयर की बात हो जाए, वार्नर पिछले मैच में फ्लॉप हुए थे, वेन्यू रिकॉर्ड खराब है, हेड टू हेड रिकॉर्ड खराब है, <clears throat> लोग इसे छोड़ के आएंगे, लेकिन हम लेंगे क्योंकि वार्नर अब अपनी आतिशी पारी खेलना स्टार्ट करेगा, क्योंकि सीनियर प्लेयर है। अब वार्नर को भी सूंघ आ गई होगी कि हमारी टीम अच्छी हो चुकी है, चलने का टाइम आ चुका है। वहीं करामाती खान, क्योंकि दिल्ली का जो मिडल ऑर्डर है ना वो थोड़ा ढीठ मिडल ऑर्डर है, मतलब वो ना जवान है, वो चाहेगा कि राशिद खान पे अटैक करे ना कि सेंसिबल खेले, और अगर राशिद खान को अटैक करने जाते हैं तो विकेट फेंक के जाते हैं। फिर आते हैं शे होप। देखो शे होप किस लिए, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि अगर कहीं फंसी दिल्ली की टीम, अगर फंसी सिर्फ सात परसेंट सिलेक्शन है, तो आप टॉप ऑर्डर ड्रॉप करना, जैसे वार्नर शॉ को ड्रॉप किया और जेक फ्रेजर मैकगर्क को भी ड्रॉप किया, तो मुझे लगता है उस केस में शे होप ही बचा पाएगा दिल्ली की नैया। फिर हम आते हैं अक्षर पटेल, बापू अच्छा करने वाले हैं आज मैच में, मिडल ऑर्डर बहुत ज्यादा वीक है गुजरात का, विकेट चटका ही लेंगे। और शुभमन गिल, कहने की बात है कि अहमदाबाद में मैच हो और गिल को ना ले, तो ये है रीजन सारे की प्लेयर्स के। सीवीसी में देखो गिल, डेविड और राशिद खान, ये सबसे अच्छे कैप्टन वाइस कैप्टन चॉइसेस है। मतलब कैप्टन में वाइस कैप्टन आप बनाना चाहें तो पंत को ट्राई कर सकते हैं। अक्षर पटेल सबसे सेफ है क्योंकि चार ओवर प्लस बैटिंग मिलती है। अब ये भी नहीं पता इनकी बैटिंग आएगी नहीं आएगी, क्योंकि सामने वाली टीम में अच्छे खासे हिटर हैं अब हमारे पास। और पृथ्वी शॉ वीसी कैप्टन नहीं कहूंगा, पर वीसी में ट्राई कर सकते हैं। अगर एक आप जेन्युइन रिस्क लेना चाहते हैं अपनी टीम में तो फिर आपको बचता है जेएफएम, हो सकता है वो दूसरे मैच में भी चल जाए, बस राशिद खान को अगर झेल जाए तो, क्योंकि जेएफएम को खतरा है राशिद खान से। जीएल predictions टाइम, दो जीते हैं गुजरात ने, एक जीती है साडी दिल्ली। कौन कौन चलेगा? गिल, राशिद, आज मुझे लग रहा है विजय शंकर थोड़ा बहुत अच्छा ठीक ठाक इतना कर जाएंगे कि ड्रीम टीम का पार्ट बन जाए, और साई सुदर्शन। ये चार प्लेयर मुझे अच्छे लगते हैं। दिल्ली की तरफ से मुझे लगता है डेविड वार्नर, ऋषभ पंत, अक्षर पटेल, कुलदीप यादव और खलील अहमद, ये सारे अच्छा कर सकते हैं। अगर मैं मैच विनर दूं तो मेरी मैच विनर रहने वाली है दिल्ली कैपिटल्स। प्योरली इमोशंस जुड़े हैं दिल्ली के साथ। और गुजरात में अगर केन विलियमसन और डेविड मिलर की वापसी होती है तो मैं गुजरात के साथ हो जाऊंगा, ये भी बात बता रहा हूं। लेकिन ये मैच तब भी देखने वाला होगा, मैं बैठूंगा दिल्ली कैपिटल्स के साथ ही। जिसने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो को लाइक नहीं करते क्या तुम लोग यार?
कर दिया करो यार लाइक, मैं मतलब इतने प्यार से बोलता हूँ तुम मेरी सुनते ही नहीं हो वीरो यार, ऐसे करोगे तो लाइक करना और डाउनलोड कर लेना साथ ही साथ लाइक करते हुए MyMaster11, क्योंकि यहाँ पे जितना कम कमीशन है और जितना कम कंपटीशन है, कमीशन ते कंपटीशन दोनों ही कम है, और जब दोनों कम हो तो जीत हंड्रेड परसेंट हो जाती है। डिस्क्रिप्शन में इसका भी लिंक है, डाउनलोड करो MyMaster11, और साथ ही साथ मैंने कमेंट सेक्शन में कमेंट पिन किया हुआ है, डाउनलोड करके खेलना चालू करो, देखो कितना मजा आएगा। कीपर में ऋषभ पंत को रख लिया, बैटिंग में जा रहा हूं डेविड वार्नर, शुभमन गिल, पृथ्वी शॉ, साई सुदर्शन, क्योंकि एक बैटिंग विकेट है हम सब जानते हैं। अब देखो जेक फ्रेजर मैकगर्क की अड़तीस परसेंट सिलेक्शन बढ़ गई है, लेकिन स्मॉल लीग में देखो ये मिस एंड हिट प्लेयर है, हमें नहीं पता कब काम आ जाए। अक्षर पटेल को रख रहा हूं, दूसरे और किसी की जरूरत नहीं है। छह ही बंदे हुए हैं, पांच बॉलर तो बिल्कुल नहीं लेने चाहिए। राशिद खान, कुलदीप यादव, खलील अहमद, ये तीन बॉलर लूंगा, दो बल्लेबाजों की जगह बचती है। चलो बताओ कौन से दो बल्लेबाज लिए जाए। डेविड वार्नर ले लिया, जेक फ्रेजर मैकगर्क भी ले लेते हैं यार। अब तो ओह यार इसमें तो बहुत देखते हैं कल कि ये किस प्लेयर को लेके आएंगे, जिस प्लेयर को लेके आएंगे उसको हम अपनी टीम में रखेंगे। अब सीवीसी की बात आती है, देखो मैं खुद कंफ्यूज हूं कि सीवीसी किसे बनाए। तो जब कंफ्यूज होते हैं तो हम एक सिंपल रूल के साथ चलते हैं कि हमारे अपोनेंट का कैप्टन कौन होगा, वो होगा गिल। और दिल्ली का बॉलिंग लाइनअप ज्यादा अच्छा नहीं है, तो गिल के लिए स्कोरिंग अपॉर्चुनिटीज भी आसान रहेगी। तो हमारा सी तो फिक्स हो गया गिल। अब आती है हम वीसी किसे बनाए। अब जब वीसी का समझना है तो दो ऑप्शन आते हैं, समझना मैं आपको बड़े अच्छे चीजें बता रहा हूं। आप अक्षर पटेल और डेविड वार्नर में से किसी एक के लिए अपना वीसी जाए, और साथ ही साथ ग्यारहवां प्लेयर फिर यहाँ पे स्टब्स को ऐड कर सकते हैं, क्योंकि दिल्ली की फिर हमने पूरी बैटिंग ले ली, समझ रहे हो। बस ये चीज कर लेना, बाकी अगर लाइनअप में कुछ चेंज होगा मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे बताऊंगा, और लाइनअप के अकॉर्डिंग अगर मेरी टीम में कोई चेंज होगा तो वो भी मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे ही बताऊंगा। तो मेक श्योर आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर रखा हो। फिर हम मिलते हैं सीधा टॉस के बाद।